हेलो बच्चों, स्वागत है आप सभी का RVeduTube क्लास में। तो बच्चों आज मैं फिर से क्लास नाइन्थ की मैथ से एक्सरसाइज 1.1 का एक क्वेश्चन लेकर के आया हूँ। ये number system chapter से लिया गया है। क्वेश्चन नंबर थ्री है। तो चलिए देखते हैं इस video में क्वेश्चन में क्या पूछा गया है। Find five rational numbers between three by five and four by five. तो ये एक rational number है, ये भी एक rational number है, इनके बीच में पाँच rational number बताने हैं। कितने? पाँच, फाइव। तो देखो यहाँ पे सबसे पहले क्या करना होता है, solution for five rational number, five rational number between three by five and four by five. तो अब देखो सबसे पहले हमने ये देखना है कि क्वेश्चन में कितने नंबर बताने हैं। तो क्वेश्चन में फाइव नंबर बताने हैं। क्या बताने हैं? फाइव नंबर। तो सबसे पहले यहाँ से n फाइंड करेंगे। n is equal to five plus one. ये फाइव वो होता है जो क्वेश्चन में पूछा है। अगर क्वेश्चन में बोलेगा थ्री तो यहाँ पे थ्री राइट करेंगे। यानी क्वेश्चन में जितना पूछता है, फाइव पूछेगा तो फाइव प्लस वन सिक्स, सिक्स पूछेगा तो सिक्स प्लस वन सेवन, टू पूछेगा तो टू प्लस वन थ्री। तो यहाँ पर फाइव पूछा है तो फाइव प्लस वन सिक्स, ठीक है। तो यहाँ पर क्या करेंगे, अब इस सिक्स से इसमें और इसमें मल्टीप्लाई करेंगे। तो देखो कैसे करेंगे, now three by five and four by five. तो यहाँ पर क्या करेंगे, सिक्स मल्टीप्लाई करेंगे और यहाँ पर भी सिक्स मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक है। तो थ्री सिक्स जा एटीन, फाइव सिक्स जा थर्टी एंड फोर सिक्स जा ट्वेंटी फोर ओवर फाइव सिक्स जा थर्टी। एक बार हमें पता चलेगा कि भैया देखो ये नंबर एटीन और ट्वेंटी फोर के बीच के जितने भी नंबर हैं वो आएँगे हमारे फाइव rational number. कैसे देखो, एटीन के बाद क्या आता है nineteen, so nineteen by thirty, twenty by thirty, twenty one by thirty, twenty two by thirty and twenty three by thirty. So these are the five rational number between three by five and four by five. तो ये हमारा इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा। अब देखो कैसे क्या किया गया इसमें। सबसे पहले देखो हमें n फाइंड करना होता है जिससे हमें यहाँ पर मल्टीप्लाई करना होता है। तो उसके लिए हम देखते हैं क्वेश्चन में कितने नंबर बताने हैं। जैसे यहाँ पर फाइव नंबर बताना है तो उसमें वन ऐड कर देंगे तो फाइव प्लस वन सिक्स, उसी सिक्स से हमें नीचे ऊपर मल्टीप्लाई करना होता है, ठीक है। तो ये हमारे फाइव rational number होंगे। आप चाहो तो इन्हें राइट डाउन कर लो या फिर video को पॉज करके स्क्रीनशॉट ले लो।
तो दोस्तों कमेंट बॉक्स में बताएं कि video आपको कैसा लगा। video अगर जरा भी पसंद आया है तो video को लाइक करें और अपने दोस्तों को भी शेयर करें। अगर इस चैनल पे आप नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब करें। हम मिलेंगे अगले video में अगले क्वेश्चन के साथ, तब तक के लिए thank you class.